Hey guys, welcome back to my channel, myself Prachi and होने वाली सीएम प्राची। गाइस आज की वीडियो में मैं लाई हूँ study note number four recent trends in financial reporting chapter study note number four है। तो गाइस आई होप आपने इसकी पहले की वीडियोस देख ली होगी जो कि गवर्नमेंट अकाउंटिंग की थी। तो गाइस चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। गाइस एक थ्योरी सब्जेक्ट थ्योरी चैप्टर है और आप इसका मार्क्स कवरेज जानने की इच्छा तो रखते ही होंगे। तो गाइस मैं अभी आपको बता देती हूँ कि कितना मार्क्स कवरेज रखता है ये स्टडी नोट नंबर वन, मतलब स्टडी नोट नंबर फोर। ठीक है गाइस, तो देख सकते हैं आप यहाँ पर अपना ये है RECENT TRENDS वाला। हाँ तो गाइस ये पूरा 25 मार्क्स कवर करता है, बट गाइस रीसेंट ट्रेंड है इसमें, इसमें से डेफिनेटली एंड डेफिनेटली दो क्वेश्चन थ्योरी के बनते ही है। <laughs> मे बी इन एक शॉर्ट नोट में बनता है और एक नॉर्मल क्वेश्चंस में बनता है थ्योरी का। तो गाइस पढ़ के जाना एक अच्छा ऑप्शन रहता है मेरी तरफ से। ठीक है, तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो गाइस सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग के बारे में बता रही थी मैं। गाइस ये क्वेश्चन तो अभी आया भी था अपना दिसंबर 29 में और इसमें रिलेटेड क्वेश्चंस आते ही है। तो देखो गाइस सस्टेनेबिलिटी मतलब क्या होता है कि ना हर काइंड से एक ऑर्गेनाइजेशन को, चाहे वो बिजनेस का हो, चाहे वो नॉन बिजनेस पर्पज से कर रहा हो, मतलब नॉन प्रॉफिट की पर्पज से कर रहा हो या गवर्नमेंट का हो, सबको ना एक बैलेंस तरीके से एक्ट करना चाहिए गाइस, सो दैट ना गाइस सारी जगह पे अपना इम्पैक्ट जा सके। जैसे कि आप एक ह्यूमन बीइंग हो और आप सब जगह रहते हो, लाइक अपने बिजनेस में भी, ठीक है, एंड देन फिर अपने घर पे, ठीक है, एंड देन सोसाइटी पे, फिर अपने कोई भी फंक्शन होता है वहाँ जाते हो। तो ऐसे ओवरऑल सब चीज़ अपन ओवरऑल अपन सब काम करते हैं और सब जगह जाते हैं और सब जगह रहते भी हैं। तो गाइस हमारा फ़र्ज़ बनता है एज अ बिजनेस, जब अपन बिजनेस में आते हैं तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि गाइस हम लोग सब चीज़ को बैलेंस करके चले। तो गाइस उसी के लिए ना सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग आई। जैसे कि सस्टेनेबिलिटी का मतलब ही यही होता है कि हमको सस्टेन करना है, मतलब ऐसी नहीं कि आज कोई भी अगर रिसोर्सेस है आपके पास अवेलेबल तो आप उसको पूरा खा लो, मतलब सिर्फ वो आपके लिए क्या, समझ लो घर पे खाना बनता है तो ऐसा थोड़ी ना कि पूरा खाना आप खा लोगे। जितने भी फैमिली मेंबर्स है उसमें इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है या अकॉर्डिंग टू डिस्ट्रीब्यूट होता है। वैसे ही गाइस रिसोर्सेज जितने भी है हमारे पास वो सब लोग इतने ज़्यादा नहीं है, स्कार्स है, ठीक है, रिसोर्सेज की कमी होती है, तो हम लोग को सब कुछ को एकदम ध्यान रखते हुए आगे बढ़ते जाना है, लेते हुए कि हमारी आगे की जनरेशन भी यूज़ कर पाए। ठीक है, तो सस्टेन रूप से अपन को यूज़ करना है। तो गाइस सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग हमको यही बताती है कि हम कैसे पीपल, प्लेनेट, प्रॉफिट तीनों फॉर्म को साथ पे लेके चल सकें। ठीक है गाइस, तो तीन टाइप की अपनी सस्टेनेबिलिटी अपन कर सकते हैं, जैसे कि सोशल हो गई, इन्वायरमेंटल हो गई और इकोनॉमिक हो गई। सोशल में क्या होगा, जिसमें अपन ना म्यूचुअली देखेंगे कि हम अपने कस्टमर, अपने एम्प्लॉयज़ और जिससे हम डेली डील करते हैं डेली डील करते हैं उनका ध्यान रख सके। जैसे कि कोई कस्टमर आता है तो उसको अपन अच्छे से ट्रीट करें, अपने एम्प्लॉय को अपना रिस्पेक्ट दे, उसको अच्छे से उनको ट्रीट कराए, उनको मतलब उनकी सेल्फ एस्टीम का ध्यान रखे, ऐसे करे। तो गाइस ये सोशल सस्टेनेबिलिटी होती है। इन्वायरमेंटल मतलब जहाँ पे अपन रहते हैं, जैसे कि हमारे आसपास का इन्वायरमेंट, जैसे कि आप कैसे कर सकते हो तो अपने आसपास के एनवायरनमेंट के लोगों को आप एम्प्लॉयमेंट देना, वहाँ की जो एयर पॉल्यूट होती है आपके वजह से, वहाँ का सॉइल इरोजन होता है, वहाँ का जो भी आपके वजह से जो भी चीज़ खराब हो रही है फिजिकल एनवायरनमेंट में, उसको आप कैसे ठीक कर सके। आप कैसे कैसे जैसे कि गाइस आप ना डायरेक्टली बेनिफिट दे नहीं सकते और दे भी दोगे तो आप उतना जज नहीं कर पाते हो कि कितना है। तो गाइस उस तरीके से अपना एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी अपन को हेल्प करता है। एंड गाइस इकोनॉमिक मतलब तो प्रॉफिट आ जाता है इस पे, तो ये तो अपन करते ही है, इस पे तो अपना ध्यान रहता ही है, ठीक है। तो इसको भी ध्यान रखना है कह सकते हैं। तो ये तीन तरीके से अपन देखते हैं, पीपल मतलब सोसाइटी, प्लैनेट मतलब एनवायरनमेंट, प्रॉफिट तो अपना इकोनॉमिक्स है ही, ठीक है गाइस। तो आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हुआ होगा। तो गाइस जब अपन को लॉन्ग रन में चलना है तो अपन को ये तीनों चीज़ को साथ पे लेके चलना चाहिए, तभी अपन आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो सस्टेनेबिलिटी डेवलपमेंट किसने लाया था गाइस, ये नाम आपको लर्न कर लेना चाहिए, आपके हेल्प चाहेगा, ठीक है। और उसके बाद फिर ये एक इंसान था, उन्होंने क्या किया था, पब्लिश करवाया था अपना सोशल ऑडिट, ठीक है गाइस। तो ये सब नाम सिर्फ एमसीक्यू पर्पस है, आंसर लिखने में कोई हेल्प नहीं देने वाला। तो गाइस इसको तीन पिलर भी बोलते हैं अपन, थ्री पिलर्स, कौन कौन से, पीपल, प्लैनेट एंड प्रॉफिट, ठीक। तो गाइस आप लोग के लिए मेरे पास बहुत मस्त और डेफिनेशन है जो कि ये है, इसको आप याद कर लेना पक्का से, बहुत प्यारा है। कि सस्टेनेबिलिटी डेवलपमेंट का ही मतलब डेवलपमेंट होता है जिसमें हम अपनी आज की नीड्स को फुलफिल तो करेंगे ही करेंगे, पर हम फ्यूचर जनरेशन की कोई भी नीड्स को सेक्रीफाइस नहीं करेंगे, कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, ठीक है, अपनी नीड्स को फुलफिल करने के लिए, ठीक है। आज तुम जो भी जो भी कर रहे हो उसकी वजह से तुम अपने फ्यूचर को सेक्रीफाइस नहीं करो, कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहे हो अपनी आज के लिए, ठीक है। तो दोनों को ही खुश रखना को ही बोलते हैं सस्टेनेबिलिटी डेवलपमेंट। मतलब आज भी खुश रहो, आगे भी खुश रहो, काम ऐसा करो कि दोनों टाइम खुश रहो। ऐसे नहीं कि आज बस हमको खुश रहना है, खुश रहना है और बाकी जाके तो दुखी होना ही है, फिर ऐसे नहीं सोचना है, ठीक। ठीक है गाइस, आगे बढ़ते हैं अब अपन। जो अपनी कॉर्पोरेट सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग है वो क्या हेल्प करती है अपन को, तो गाइस ये क्वेश्चन आ सकता है कि कैसे हेल्प करती है, तो आपको बताना पड़ेगा कि ये, ये हमको ना सस्टेनेबिलिटी इम्पैक्ट्स प्रोवाइड करती है, ये कंट्रीब्यूट करती है हमारा डेवलपमेंट में, ठीक है। ये इंटीग्रेट करती है सारे सस्टेनेबिलिटीज़ को, ये आइडेंटिफाई करती है और मैनेज करती है रिस्क को, इम्प्रूव करती है गवर्नेंस को और एनहांस करती है अपना रेपुटेशन। गाइस अगर आप अच्छे काम करोगे तो आपकी रेपुटेशन अपने आप बढ़ेगी, गवर्नेंस अपने आप ही होगा, आप खोज पाओगे कि क्या-क्या रिस्क है इसमें से, ठीक है। आप इंटीग्रेट कर पाओगे सारे स्ट्रैटेजी इसके अकॉर्डिंगली, ठीक है। फिर आप रिपोर्ट करोगे उसी चीज़ को और मैनेज करोगे। आप ऐसे पढ़ोगे तो ज़्यादा बेटर, जल्दी याद होगा आपको, ठीक। देन गाइस आगे बढ़ते हैं अपन।
आगे क्या टॉपिक है अपना कि ग्लोबल RIPORTING INITIATIVE क्या था। गाइस जीआरआई डायरेक्ट भी आ सकता है, फुल फॉर्म में पूछ सकता है, एमसीक्यूज वगैरह पे, और क्वेश्चन भी आ सकता है शॉर्ट नोट टाइप्स में। तो क्या लिखोगे? तो ग्लोबल RIPORTING INITIATIVE जो था ना वो एक बेस्ट नोन फ्रेमवर्क है अभी तक का, जो बेस्ट नोन फ्रेमवर्क है ना, जिसमें अपन को खुद से वॉलंटरी मतलब खुद से, सेल्फ, खुद से अपन को क्या करना है, रिपोर्ट करना है। क्या रिपोर्ट करोगे कि इन्वायरमेंटल सोशल परफॉर्मेंस आपके बिजनेस से क्या हुआ है, मतलब आपने, आप जो बिजनेस करते हो उससे आप क्या क्या कंट्रीब्यूट किए हो सोसाइटी को और अपने इन्वायरमेंट को, ठीक है। तो ये रिपोर्टिंग जो था वो वॉलंटरी आपको बोलते हैं कि आप खुद से करो करके, ठीक है। गाइडेंस एंड स्टैंडर्ड जो रहते हैं रिपोर्टिंग की इनिशिएटिव की, वो सारे जगह से फैले हुए हैं और ये ज़्यादातर मटेरियलिटी पे ध्यान देता है। गाइस मटेरियलिटी का क्या मतलब होता है ये तो पता ही होना चाहिए। मटेरियलिटी का मतलब होता है ऐसी कोई भी बात जो हमारे डिसीजन को चेंज करने की ताकत रखे, उसको बोलते हैं मटेरियलिटी का, ठीक है। तो जीआरआई जो रहता है वो मटेरियलिटी उसका की फंक्शन है, मतलब कि उसका प्रिंसिपल है कि उसी के आसपास सारी चीज़ें कवर होती है, ठीक है। तो वो बताता है कि हमको आप ऐसी बातें बताओ जिससे हमारा डिसीजन चेंज हो जाए। समझ लो कि वो आपको, आपकी कंपनी को टेक ओवर करने कोई आया है, आप चाहते हो कि वो टेक ओवर हो जाए, तो आप ऐसे कुछ पॉइंट्स बताओ, ऐसे ग्लोबल RIPORTING INITIATIVES बताओ आपने जो किए, जो हमारे डिसीजन को हाँ से ना में या ना से हाँ में कन्वर्ट करने की ताकत रखते हो, ठीक है। तो वही होता है ग्लोबल RIPORTING INITIATIVE. इसका मेन प्रिंसिपल क्या था ये भी आ सकता है, तो मटेरियलिटी इसका मेन प्रिंसिपल था। आई होप गाइस क्लियर हुआ होगा आपको। देन अपन आगे बढ़ते हैं बेनिफिट्स, इससे हमें क्या बेनिफिट्स मिला, ठीक है गाइस। तो चलो अपन अब डिस्कस कर लेते हैं कि बेनिफिट्स क्या क्या है। देखो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँगी बेनिफिट्स इंटरनली क्या क्या होते हैं, अपन को अंदर के बेनिफिट्स एंड बाहर के बेनिफिट्स दोनों डिस्कस करने हैं। तो गाइस आपके बिजनेस में क्या बेनिफिट होगा इंटरनली, कि आप ना रिस्क और अपॉर्चुनिटी को ज़्यादा अच्छे से देख पाओगे, क्योंकि गाइस आप देखो अब अपन क्या करें, इकोनॉमिक और इन्वायरमेंटल तरफ के से भी देख रहे हैं तो हमारा ज़्यादा कवरेज जा रहा है, दैट्स व्हाई गाइस अपन रिस्क और अपॉर्चुनिटी ज़्यादा जल्दी देख पाएँगे, ठीक है। फिर ये क्या करता है, इंक्लूड करता है आपको फाइनेंशियल और नॉन परफॉर्म, नॉन फाइनेंशियल, मतलब जो पैसों से रिलेटेड हो और जो पैसों से रिलेटेड ना हो, दोनों पे ही फोकस करता है ये, ठीक है। देन गाइस ये, अ, लॉन्ग टर्म पे अपन को हेल्प करता है। वही तो गाइस ये तो हो ही जाती है ना बात कि अपन समाज सेवा करेंगे तो आज नहीं तो कल हमको बेनिफिट मिलना ही है लॉन्ग टर्म पे वो भी, ठीक है। और कॉस्ट कम होगी क्योंकि गाइस सोचो ना आप, जैसे कि आप अच्छे काम करोगे, जैसे फॉर एग्जांपल ले लेते हैं अपन टाटा का, टाटा इतना अच्छा काम करता है कि सब लोग उससे इतने इंप्रेस्ड रहते हैं कि अपन ज़्यादातर अगर अपने पास ऑप्शंस रहते तो अपन टाटा ज़्यादा प्रेफर करते हैं। तो गाइस जैसे ही एक सारे कस्टमर आपकी तरफ प्रेफरेंस जाएगा तो धीरे-धीरे आपकी कॉस्ट अपने आप कम हो जाएगी और आप ज़्यादा इफेक्टिवली और एफिशिएंटली काम करने स्टार्ट कर दोगे।
फिर गाइस अपन अपने जो भी अपने टारगेट्स रहते हैं, बेंचमार्क्स रहते हैं, उसको अचीव करने में हमको हेल्प होता है। तो गाइस चलो अपन एक्सटर्नल बेनिफिट डिसाइड कर लेते हैं अब क्या-क्या हो सकता है। तो देखो गाइस सबसे पहले तो आपको बाहर से ये फ़ायदा होगा कि आपको नेगेटिव जो भी इन्वायरमेंट रहता है वो पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। फिर आपकी रेपुटेशन, आपकी ब्रांड लॉयल्टी तो एकदम मस्त आसमान को छूने लगेगी, ठीक है। और फिर आपका पर्सपेक्टिव भी एक अच्छा पॉजिटिव हो जाएगा, एनहांसिंग हो जाएगा, ठीक है। तो ये बाहर के फ़ायदे होने वाले हैं आपको, ठीक। देन गाइस आगे बढ़ते हैं अपन कॉन्सेप्ट ऑफ टीबीएल, जो कि बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट है और इससे भी क्वेश्चन अपना दिसंबर 21 में आया था। तो गाइस बहुत मस्त टॉपिक ये है कि जो अपना टीबीएल होता है ना, ट्रिपल बॉटम लाइन, तो गाइस ये मेनली ना अपन को ऐसे प्रोवाइड करता है, आपको ना ऐसे तीन बॉटम लाइंस दिखाता है कि सिर्फ ही प्रॉफिट जो आप अंधे टाइप के बस आपको प्रॉफिट प्रॉफिट दिख रहा था, उसके अलावा भी ज़िंदगी में सोसाइटी और इन्वायरमेंट है तो उसकी तरफ भी थोड़ा ध्यान दे दो करके। तो ये जो टीबीएल है ना, ये तीन लेयर प्रोवाइड करता है अपन को। आपकी जो प्रॉफिट है ना उसके नीचे आपको बॉटम लाइंस प्रोवाइड करके देगा, ठीक है। तो उसी को बोलते हैं अपन ट्रिपल बॉटम लाइन, मतलब इस बॉटम लाइन के नीचे ही आपको लाइंस प्रोवाइड करके दे रही है, ठीक है। तो इसको बोलते बोलते हैं ट्रिपल बॉटम लाइन। ये फर्स्ट कब आया था गाइस, तो देखो ट्रिपल बॉटम लाइन सबसे पहले आया था 1994 में, ठीक है। जॉन जी ने हमें ये ला के दिया था हमें, ठीक है। ये आपको सिर्फ एमसीक्यूज पर्पज से याद करना है, आंसर लिखने के लिए ज़रूरत ही नहीं है। आंसर लिखते तो अपन इधर लिखेंगे ना, तो आप बताना कि जो टीबीएल होता है ना वो इनकॉर्पोरेट होता है दो वर्ड्स है गाइस, दो टेक्निकल वर्ड्स थे, क्या क्या था, ट्रिपल और बॉटम लाइन, ठीक है। दो वर्ड्स थे, ट्रिपल और बॉटम लाइन, ट्रिपल और बॉटम लाइन। ट्रिपल का मतलब पहले जानेंगे, तो ट्रिपल जो रहता है ना गाइस वो क्या करता है, ऑर्गेनाइजेशन को बताता है कि आप कैसे मेजर करो अपनी रिपोर्ट तीन टर्म्स में। जो तीन टर्म्स आप इतनी देर से पढ़ रहे हो वो तीनों टर्म्स आप कैसे अपनी ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट को मेजर करोगे, मेजर, ठीक है। और बॉटम लाइन क्या बताता है, ये पैरामीटर सेट करता है गाइस आपके कि कैसे आप तीनों तीन तो आपको दिखने लगे, ठीक है। तीन बॉटम लाइंस आपके प्रॉफिट के नीचे आपको बॉटम लाइंस प्रोवाइड करके देता है वो, ठीक है। गाइस इसका एक एग्जांपल अपनी स्टडी मैट में जो है वो डिस्कस करके देखता है अपन कैसा है, ठीक है। तो देखो एग्जाम्पल ये कि एक लेदर कंपनी थी, वो रिपोर्ट करती थी अपना फाइनेंशियल प्रॉफिट, बट ना जो उसका आउटपुट था ना वो ना उसकी जो एम्प्लॉयज़ थे ना उनका पुअर हेल्थ होता जा रहा था, बिकॉज गाइस लेदर से आती स्मेल एंड उसके वजह से ना गाइस पॉल्यूट हो रहा था वाटर भी और उनके हेल्थ एम्प्लॉयज़ की ख़राब होते जा रहे थे, ठीक है। तो जो गवर्नमेंट थी ना वो बोली कि आपको स्पेंड करना पड़ेगा इतना मनी ताकि आपके हेल्थ केयर ठीक रहे, आपके एम्प्लॉयज़ की, और अपना जो इन्वायरमेंट है वो क्लीन अप रहे। तो गाइस जब अपन ये ऐसे सोचते हैं तो अपन कैसे डिसाइड करें कि उसकी हेल्थ कितनी की खराब हुई है, मतलब हेल्थ तो वैसे भी खराब हो सकती है ना, बट आपके वजह से, आपके लेदर प्रोडक्ट की वजह से कितनी खराब हुई है, ये फाइंड करना एक बड़ा क्वेश्चन है। उसके बाद एनवायरनमेंट में पोल्यूशन तो हुआ है, बट आप कितना पोल्यूशन फैलाए हो ये कैसे डिटरमाइन करें, ये एक बड़ा सवाल है। तो गाइस ये जो दो बड़े सवाल है उसके बारे में अपन को पढ़ना है, ठीक है।
ठीक है, तो इसी की वजह से अपना आया concept of triple bottom line जो अपन को हेल्प करता है निकालने में, ठीक है। एक यूनिट प्रोवाइड करता है सो दैट अपन निकाल सके कि कितना टर्म्स में हमारे वजह से जो अपन मैक्सिमम रिटर्न दे सके आ, अपने एम्प्लॉयज़ को, अपने इन्वायरमेंट को, अपने सोसाइटी को, ठीक है। देन गाइस कॉन्सेप्ट पढ़ लेते हैं अपन, concept of triple bottom line. तो गाइस कॉन्सेप्ट ये कि ट्रेडिशनल फ्रेमवर्क है ये हमेशा से जो अपना आया है कि यार अपन को करना है, अपना मतलब हेल्प करना है, सोसाइटी की हेल्प करना है, एनवायरनमेंट की हेल्प करना है, क्योंकि गाइस हम लोग तो उसको पोल्यूट करते हैं तो हमारी जिम्मेदारी होती है इसको ठीक करने की भी, ठीक है। तो पहला बॉटम लाइन जो रहता है उसको इनकम स्टेटमेंट बोलते हैं। सेकंड बॉटम लाइन जो रहता है उसको पीपल अकाउंट मतलब सोसाइटी हो गई है, सीधा सीधा कहे तो ये इकोनॉमिक हो गया, ठीक है। एंड लास्ट वाला जो अपना होता है प्लानेट, जिसको अपन बोलते हैं इन्वायरमेंटल, ठीक है। तो गाइस ये तीन अपनी बॉटम लाइंस होती है, तीन वो डिनोट करती है। आई होप गाइस आपको क्लियर हुआ होगा।
Thank you so much for watching this video. Have a nice day. Goodbye. All the best. Bye bye.